कैसे हो भी से भी प्यारे प्यारे साथ हूँ आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल टीचर्स अड़ापर इस वीडियो के अंदर में तीन चार चीजों पर बात करूँगा DSSB का रुकावा एंजन बढ़िया रफ्तार में चल रहा है पुरानी वेकंसी की एक्जाम डेट आ गई है पहले PGT का नोटिपिकेसन है अब TGT का PIT को लेकर भी में वीडियो के अंड में आपको समझा दूगा बात करते हैं TGT की TGT से related eligibility और क्या age criteria है कौन लोग fill कर सकते हैं वो सारे information इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगी और वीडियो के end में आपको आपके subject के previous year paper study material questions वो कैसे मिल सकते हैं वो भी मैं बता दूँगा सुरू कर लेते हैं सबसे पहले कुछ assistance की vacancies आई है court में वो भी में उपर सो सबसे उपर notification दिया गया है वो ही दिया गया है अच्छी post है लगबग 1000 पद है court में assistant के और दिल्ली में court में assistant होना बढ़िया इसके और यह सबाब भर सकते हैं उसमें कुछ अलग से qualification नहीं यहां पर कुन सी vacancies आई हुई है TGT maths male female से अलग अलग आती है इसमें लगबग 1100 vacancies है maths में सबसे बढ़िया vacancies में है बात करें अगर हैं इंगलिस की तो लगबग 1000 के आसपास पद यहां पर है social science कम vacancies है साड़े 300 के आसपास पद है science जो हमारी दूसरी वाली science है social science से अलग उसमें लगबग जो vacancies है वो है 400 से थोड़ी सी ज़्यादा है हिंदी में vacancies फिर कम है 200 लेकिन संस्क्रित में भरके vacancies है 600 के आसपास vacancies संस्क्रित में है उर्दु में भी बढ़िया vacancies है उर्दु के साथ 7 तो यह जो vacancies है number of vacancies तो यह है बात कर लेते हैं आपको अभी eligibility भाई आप जो भी चीज अपलाई कर रहो वह आपने graduation में पढ़ा हो यहाँ पर बहुत सरल नियम है science को और social science को लेकर को इतना कोई मतलब दबाव नहीं दिया जाता है कि आपने फलानी चीज फलाने साल तक य नहीं होती है मैच में भी सिंपल है आपने मैच ओनर्स किया हो मैच पढ़ा हो कुछ भी किया हो आप eligible होते हैं दिल्ली के अदर बात करते हैं point number second कि सर एज क्या है एज 32 साल होती है TGT की male female के लिए 32 साल लेकिन female को एक 10 साल का relaxation मिल जाता है वो चाहिए कहीं की भी आप महिला उसमें कोई category नहीं चाहिए होती है बात कर लेते हैं exam के form कब से भरे जा रहे हैं तो हर vacancy के हाँ पर exam जो form है वो अलग-अलग time से भरे जा रहे हैं आपके जो exam form start हो जाएंगे फिल होने वो 8 February से start हो रहे हैं और 8 March तक आप लोग जो form fill कर पाएंगे अब इसके साथ ही बात क कर लेते हैं कि exam कब तक होने की उमीद है फरवरी मार्च पूरा पैक चल रहा है पुराने exams की वज़े से फिर आपका PGT का जो notification आया था पहले उसका exam होगा तो आप अप्रेल एंड तक मानिए वो होगा अप्रेल मही के starting में वो होगा यह exam आपका में में जाके ही हो पाएगा में जून आप लगा के चल सकते हैं तो आपके पास बढ़िया time है चार-पांच महीने का जो time चाहिए होता है नोकरी पाने के लिए वो है यहाँ पर आपने जो पुरानी अपनी KVS NWS की तियारिया की होगी बिहार में तियारी की होगी उसी को बस थोड़ा सा आगे बढ़ा अब आपकी PIT के वेकंसी जाएंगी उनकी भी लगबग 4-5,000 आने की उमीद है और सिर्फ दिल्ली जैसा छोटा सा इलाका आप लोगों को इतनी सारी वेकंसी दे रहा है वो वाकई में बड़ी बात है के विएस में 13,000 पद आये थे पूरे भारत से यहाँ पर लगभग इस इस से ज़्यादा पद सिर्फ दिल्ली से आ जाएंगे और ट्रांसफर वगएरा होता नहीं है सेलरी पूरे इंडिया में सबसे बढ़ी है थर्ड पॉइंट स्टेडी मेटिरियल कैसे पढ़ सकते हो क्या कर सकते हो आपकी सारी चिंताय दूर हो जाएंगी नीचे गूगल फ बता दो अपना कमेंट सेक्शन में है उसमें अपना सब्जेक्ट बता दो अपनी मेल आईडी बता दो उस हिसाब से उस से रिलेटेड जो भी प्रिविएस येर कुश्चन है नोट्स हैं वो सारी चीज़े आपको मेल पर फ्री में प्रवाइड की जाएंगी हाँ फ्री में बेस्ट ओफ लक्ट डिटेल नोटिफिकेशन जैसी वेबसाइट पर आ जाता है तो मैं सर्ते और नियम फिर अच्छे से एक-एक सब्जेक्ट की आप लोगों को जरूर बताऊंगा तब तक के लिए गुडबाई टिक के